हेलो एवरीवन, मैं हूँ Pratibha Kanpur kitchen dot com में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम हरी मटर से बहुत ही टेस्टी झटपट बनने वाला नाश्ता बनाएँगे। तो चलिए recipe शुरू करते हैं। recipe पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। ताज़ी हरी मटर का नाश्ता बनाने के लिए यहाँ पर हमने एक मिक्सी के जार में एक छोटी कटोरी हरी मटर डाली हुई है, दो से तीन हरी मिर्ची हैं, आधा इंच अदरक का टुकड़ा है जिसे छोटे टुकड़े में काट के डाला हुआ है, थोड़ा सा धनिया पत्ता है जिसे हम इस तरह से काट के डाल देंगे। अब थोड़ा पानी डाल करके हमें इसका अच्छा सा पेस्ट तैयार करना है, तो बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है, बस मटर अच्छे से ग्राइंड हो जानी चाहिए। ये देखिए फ्रेंड्स, थोड़ा पानी डाल करके मैंने मटर का अच्छा सा पेस्ट तैयार कर लिया हुआ है। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख पा रहे होंगे। अब हम इसमें एक छोटी कटोरी डालेंगे सूजी, साथ में आधी कटोरी दही डाला हुआ है मैंने। इन सारी चीज़ों को पहले हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद अगर हमें ज़रूरत लगती है तो हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर इसे अच्छे से मिला लिया हुआ है। तो थोड़ी देर इसे अच्छे से फेंट लीजिए ऐसे। दस मिनट के लिए मैंने इसे रेस्ट पर छोड़ दिया हुआ था। दस मिनट बाद इसे हम फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अभी ये जो मिश्रण है थोड़ा सा थिक लग रहा है तो मैंने इसमें दो चम्मच पानी और डाला हुआ है। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे और आधा छोटी चम्मच बेकिंग सोडा डाला हुआ है। इसकी जगह आप इनो डाल सकते हैं। इसके ऊपर थोड़ा सा पानी डालेंगे जिससे कि ये एक्टिवेट हो जाएगा। और इस तरह से अच्छे से मिक्स करेंगे तो हमारी जो मटर की इडली बनेगी वो बहुत ही ज़्यादा स्पॉन्जी बनेगी। अब यहाँ पर मैंने ये इडली का मोल्ड लिया हुआ है, इसे हम घी लगा करके हल्का सा चिकना कर लेंगे। आप तेल लगा के भी कर सकते हैं। और दो छोटे चम्मच के जितना हम इसमें बैटर डाल देंगे। तो ऐसे फिल कर दीजिए, थोड़ा सा खाली रखेंगे क्योंकि इडली बहुत अच्छे से फूलेगी तो उसे स्पेस मिल जाएगा। ये देखिए इस तरह से हम सारे ये मोल्ड भर के तैयार कर लेंगे। तो इसे हम ऐसे अरेंज कर देंगे। यहाँ पर एक बर्तन में मैंने थोड़ा सा पानी गर्म होने के लिए रखा हुआ है और इसके बाद ये हमारा जो इडली का मोल्ड है हम इसके ऊपर रख देंगे। अगर ज़्यादा पानी इसमें नहीं रखना है, नहीं तो आप स्टैंड के ऊपर रख सकते हैं। और इसके बाद हम इसमें लगा देंगे ढक्कन। ढक्कन लगा करके हम इसे मीडियम फ्लेम में 10 मिनट तक स्टीम होने देंगे। ये देखिए फ्रेंड, 10 मिनट हो गए हैं, तो लगभग 8 मिनट हुए हैं। ऐसे चेक करेंगे और इस तरह से अगर नाइफ़ गीली आती है जैसे कि आप देख पा रहे होंगे, तो फिर से हम क्या करेंगे, इसे ढक करके दो मिनट के लिए और पका लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इसे दो मिनट तक और पका लिया हुआ है। अब जो हमारी नाइफ़ है वो अच्छे से क्लीन आ रही है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये यानी कि हमारी जो इडली है अच्छे से स्टीम हो चुकी है। तो इसे हम निकाल लेंगे। आप देख पा रहे होंगे कि ये काफ़ी हद तक फूल भी गई है।
और ये बहुत ही कलरफुल हमारी हरे मटर की इडली बनके तैयार है। इसे हम पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। हल्की ठंडी हो जाने के बाद ही हम इसे डीमोल्ड करेंगे। तो देखिए साइड से ऐसे अलग करेंगे और बहुत ही आसानी से ये निकल जाएगी क्योंकि मोल्ड में हमने ऑलरेडी पहले से ही इसमें घी लगा के रखा हुआ है। आप देख पा रहे होंगे कैसे जाली दिख रही है इसमें, बहुत ही स्पॉन्जी इडली बनती है। अगर आप वही नॉर्मल इडली खा के बोर हो गए हैं तो सर्दियों के मौसम में इस हरे मटर की इडली को ज़रूर बनाइएगा। और इसके साथ खाने के लिए मैंने बनाई हुई है मूंगफली और नारियल की चटनी। आप देख पा रहे होंगे कि हमारी जो इडली है कितनी बढ़िया स्पॉन्जी हुई है। तो आप भी इस हरे मटर की recipe को ज़रूर ट्राई करें और recipe पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलती हूँ किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।